जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर पुष्पदंत जी से संबंधित। देखिए, अपभ्रंश का व्यास कहा जाता है पुष्पदंत जी को और इनसे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। तो वीडियो को पूरा अवश्य देख लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और लाइक करना तो ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन तो आपका यही पूछा जाता है कि अपभ्रंश का व्यास कहा जाता है तो किसको कहा जाता है? पुष्पदंत जी को। तो अब पुष्पदंत जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि पुष्पदंत का रचना काल है तो कौन सा है इनका रचना काल, ये बताना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है इनका रचना काल माना जाता है दसवीं सदी। दसवीं सदी विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। पुष्पदंत की लोकप्रिय रचना कौन सी मानी जाती है? महापुराण, दोहाकोश, चर्यापद, पयमचर्यु। तो आपका सही आंसर है इनकी जो लोकप्रिय रचना मानी जाती है वह महापुराण मानी जाती है। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। किस आलोचक ने पुष्पदंत को अपभ्रंश का भवभूति कहकर पुकारा है? तो वह आलोचक बताना है कौन से वह आलोचक हैं जिन्होंने पुष्पदंत को अपभ्रंश का भवभूति कहकर पुकारा है? तो शिव सिंह सेंगर। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर चार पूछा है कौन जैन संत स्वयं को अभिमान मेरु कहा करते थे? तो वह कौन से हैं? तो वह जैन संत कौन है जो स्वयं को अभिमान मेरु कहा करते थे? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और पुष्पदंत, पुष्पदंत जी ही जो हैं स्वयं को अभिमान मेरु कहा करते थे, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है, यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि पुष्पदंत जैन मतानुयायी से पहले किस मत के अनुयायी थे? ये थे बौद्ध, शाक्त, वैष्णव या शैव। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है और पाँच का डी राइट आंसर होगा, यानी कि शैव। शैव मत के अनुयायी थे पहले कौन? पुष्पदंत। अगला क्वेश्चन क्या है? राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी के सर्वश्रेष्ठ कवियों में पुष्पदंत को कौन सा स्थान दिया है? पहला, तीसरा, दूसरा या फिर चौथा? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी के सर्वश्रेष्ठ कवियों में पुष्पदंत को दूसरा स्थान दिया है। तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात क्या पूछा है? तो क्वेश्चन नंबर सात यहाँ पर पूछा है बोल्लई, कोयल, अम्बई, कलियाई, कांकड़ी, चंचरियू, रूढ़ रोटाई पंक्तियों के रचनाकार कौन है? ये आपको बताना है। बोल्लई, कोयल, अम्बई, कलिया, कलिलाई, कलियाई और कांकड़ी, चंचियू, रूढ़ रोटाई पंक्तियों के रचनाकार बताना है। तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, यानी कि पुष्पदंत आपका सही आंसर होगा। किस जैन संत को अपभ्रंश का व्यास कहा जाता है? ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और अब भी हमने सबसे पहले आपके लिए यही बताया था कि अपभ्रंश का व्यास जो कहा जाता है वह पुष्पदंत जी को कहा जाता है। तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। पुष्पदंत या पुष्यदंत के महापुराण के उत्तरकांड में किस कथा का वर्णन हुआ है ये आपको बताना है। जैन तीर्थंकर ऋषभदेव का वर्णन या रामायण महाभारत या फिर केवल रामायण।
तो नौ का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका सी, यानी कि रामायण और महाभारत आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? तो क्वेश्चन नंबर दस आपसे यहाँ पर पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्या पूछा गया है कि पुष्पदंत की काव्य शैली चौपाई के बाद दोहा रखने की शैली का प्रभाव किस रचना पर पड़ा है? साकेत, सूर सारावली, रामचरितमानस या झूलड़ा रामायण। तो आपका सही आंसर होगा रामचरितमानस, तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। यह जैन संत मान्यखेत के प्रतापी राजा के महामात्य भट्ट के सभा कवि थे। तो कौन थे ये बताना है, देवसेन, धनपाल, पुष्पदंत या स्वयंभू। तो कौन थे वह? यह यह जैन संत थे। कौन जैन संत थे? जो मान खेत के मान्य खेत के प्रतापी राजा के महामात्य भट्ट के सब कवि थे पुष्पदंत। तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। आदिकाल आदिकाल के जैन कवियों में सबसे कुशल कवि कौन माने जाते हैं? देवसेन, धनपाल, पुष्पदंत या स्वयंभू। आदिकाल के जैन कवियों में पूछा है तो धनपाल जो हैं ये सबसे कुशल कवि माने जाते हैं, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तेरह आपसे यहाँ पर पूछा गया है, प्रबंध चिंतामणि की रचयिता हैं जैनाचार्य मेरुतुंग, धनपाल, शालिभद्र सूरी या कवि आसगु। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है, राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि जैनाचार्य मेरुतुंग आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। चंदन वाला रासखंड काव्य की रचयिता माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चंदन वाला रासखंड के जो काव्य के जो रचयिता माने जाते हैं वह माने जाते हैं कवि आसगु। तो विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। इनमें से कौन सी रचना है जो जालौर में जालौर में लिखी गई है? तो वह आपके लिए रचना बताना है, कौन सी वह रचना है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और जालौर में लिखी गई जो रचना है चंदनवाला रास। चंदनवाला रास आपका यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर है। किस जैन संत को अपभ्रंश का पाणिनि कहा जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अपभ्रंश का पाणिनि कहा जाता है वह जैन संत माने जाते हैं हेमचंद्र, धनपाल, पुष्पदंत, स्वयंभू। तो आपका सही आंसर है क्या है राइट आंसर? हेमचंद्र आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अपभ्रंश के अपभ्रंश के ग्रंथ शब्दानुशासन और छंदो छंदोनुशासन किसकी रचनाएं हैं ये बताना है। तो अपभ्रंश शब्दानुशासन और छंदोनुशासन ये जो रचनाएं मानी जाती हैं अपभ्रंश के ग्रंथ हैं और ये माने जाते हैं किसकी रचनाएं? हेमचंद्र सूरी। हेमचंद्र सूरी आपका सही आंसर है। नेमी नेमीनाथ रास किसकी रचना है? नेमीनाथ रास हेमचंद्र सूरी, कवि सुमति या पुष्पदंत या स्वयंभू। तो आपका राइट आंसर है नेमीनाथ रास जो रचना है ये मानी जाती है कवि सुमति। कवि सुमति आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। इसी तरह जो है सभी कवियों और लेखकों से संबंधित आपको यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन बनेंगे वह लेकर आएंगे, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।